हेलो फ्रेंड्स, ये जो वैकेंसीज निकले requirement in group C post है Selection Centre East Allahabad में निकली हुई है। जो भी एलिजिबल यहाँ पे लिखे है कि Indian male and female candidate के रहेगी ग्रुप सी की वैकेंसीज है। एप्लीकेशन जो आपके इनवाइट है वो सभी के लिए ही है। Then यहाँ पे उन्होंने बता रखा है कि कौन कौन सी डेजिग्नेशन रहेगी, टोटल वैकेंसीज कितने हैं एंड यहाँ पे कौन सी ब्रेकेज बता रखी है, कौन सी कैटेगरी में कितनी वैकेंसीज रहेगी। फर्स्ट इन्होंने दे रखी है स्टेनोग्राफर ग्रेड टू की टोटल फोर वैकेंसीज है। जनरल कैटेगरी यानी अनरिजर्व कैटेगरी की टू है, ओबीसी कैटेगरी की वन है और जो एससी कैटेगरी है उसकी वन है। Then यहाँ पे रूम ऑर्डरली की दे रखी है टोटल फाइव वैकेंसीज है। जनरल यानी अनरिजर्व कैटेगरी की वन है, एससी कैटेगरी की वन है, एसटी कैटेगरी की वन है एंड जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की है उसकी टू है। नेक्स्ट दे रखी है मेस वेल्टर की। Then यहाँ पे दे रखी है टोटल जो है एक ही वैकेंसीज है, ओबीसी कैटेगरी की है। मैसेंजर की दे रखी है एक ही वैकेंसीज है, जनरल अनरिजर्व कैटेगरी की है। वॉचमैन की दे रखी है टोटल फोर वैकेंसीज है, जनरल कैटेगरी की टू है, ओबीसी कैटेगरी की वन है एंड एससी कैटेगरी की जो है वन है। गार्डनर की दे रखी है वन है, जनरल अनरिजर्व कैटेगरी की रहेगी वो। हाउस कीपर की दे रखी है टोटल थ्री वैकेंसीज है, जनरल की वन है, ओबीसी की वन है एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की जो है वन है। Then यहाँ पे इन्होंने दे रखी है the following are the terms and condition for serial number one stenographer grade two के लिए दे रखी है। यहाँ पे इन्होंने जस्ट पहले ए के मतलब दे रखी है, जैसे यहाँ पे ए के लिए बता रखी है कि क्या रहेगी स्टेनोग्राफर के लिए। इसके लिए जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए होगी वो ट्वेल्थ पास होनी चाहिए या उसके इक्विवेलेंट कोई भी स्टडी की होनी चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से। इसके अलावा आपका जो है सेकंड स्किल टेस्ट नॉर्म्स दे रखी है, डिक्टेशन आपकी टेन मिनट्स की होनी चाहिए, एट्टी वर्ड्स पर मिनट की, और उसका जो ट्रांसक्रिप्शन है फिफ्टी मिनट्स आपका जो होना चाहिए इंग्लिश में एंड सिक्सटी फाइव मिनट्स होना चाहिए हिंदी में कंप्यूटर पर। एज जो मांगी गई है अठारह से पच्चीस साल की रहेगी और आपकी जो एज काउंट की जाएगी एप्लीकेशन की रिसिप्ट की लास्ट डेट तक काउंट की जाएगी। इसको लेके कि जो कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं उनकी जो मतलब अठारह साल से उनकी कम नहीं होनी चाहिए और पच्चीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। आपकी जो सैलरी इसमें रहेगी पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार सौ के बीच रहेगी। बाकी जो भी आपके अलाउंसेज एंड पर्क्स रहते हैं authorise to government servant in the relevant grades उसके अकॉर्डिंग रहेगी। नेक्स्ट दे रखी है ग्रुप रूम ऑर्डलरी की। इसके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मांगी है कि आपके पास मेट्रिकुलेशन पास होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज बोर्ड से एंड या फिर आपके पास इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग पास होने सर्टिफिकेट होना चाहिए किसी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से। एज लिखा है अठारह से पच्चीस साल की जो कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी आपकी रहेगी अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ के बीच में। एजुकेशनल then next दे रखी है मैथ्स वेटर की। Then यहाँ पर लिखा है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए होगी मैट्रिकुलेशन या कि आपकी जो है पास होनी चाहिए किसी रिकॉग्नाइज बोर्ड से। अठारह से पच्चीस साल के जो कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी आपकी रहेगी अठारह सौ से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ के बीच में। डिजायरेबल में लेके मांगा है कि आपका जो वन ईयर का एक्सपीरियंस है रेलिवेंट ट्रेड में होना चाहिए। Then यहाँ पे लिखे कि आपकी डी और जी के लिए, यानी यहाँ पे उन्होंने दे रखे जो D and messenger and house keeper के लिए।
तो यहाँ पे आपने देख लेना है, लिखे कि आपकी जो क्वालिफिकेशन है मैट्रिकुलेशन या उसके इक्विवेलेंट कोई भी स्टडी की होनी चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से। एज लिमिट में लिखे अठारह से पच्चीस साल के जो कैंडिडेट है अप्लाई कर सकते हैं। एजुकेशनल आपके जो कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं उनकी जो एज है अठारह से पच्चीस साल के बीच में होनी चाहिए। देन यहाँ पे डिजायर सैलरी आपकी रहेगी अठारह सौ अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ के बीच में। डिजायबल में लिखे कि उनकी जो जो भी उनकी ड्यूटीज़ है उनको करने में मतलब वन ईयर अपनी कंजर्वेंट होना चाहिए, प्लस उनके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। देन यहाँ पे लिखा है कि जनरल इंस्ट्रक्शंस तो कैंडिडेट ने कैंडिडेट ने अपने मतलब जो भी इसमें एप्लीकेशन फॉर्मेट दिया होगा आपने वही भेजना होगा एडवर्टीजमेंट के साथ, जो भी एप्लीकेशन फॉर्मेट हो आपने वही फिल करके भेजना है। और जो भी आपके रेलिवेंट डॉक्यूमेंट रहेंगे जैसे आपका date of birth, educational qualification, अगर कोई कैटेगरी है तो आपको वो अपने इसके साथ अटैच करने हैं। Then original certificate will be produce at the time of test along with four, जब भी आपको बुलाया जाएगा तब आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके आने होंगे, प्लस आपको जो है two four passport size photograph भी लेके आने होंगे। अगर आपके एप्लीकेशन जो है इनकम्प्लीट है या इनकरेक्ट है या विदाउट सिग्नेचर है या उसमें कोई भी नहीं लग रहा है कि हाँ आफ्टर ड्यू डेट के बाद आ रहा है या कोई भी इसमें मिस्टेक्स वगैरह है तो उससे सीधा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और जो भी डिसीजन होगा अपॉइंटेड अथॉरिटी का होगा, उसके रिगार्डिंग आपको कोई भी इंटीमेशन नहीं होगा। कोई भी आपको T A D A travel allowances D allowances नहीं दिया जाएगा। कैंडिडेट को अपने खुद के अरेंजमेंट करने होंगे जो भी उनका टेस्ट के दौरान दो या तीन दिन का दो या तीन दिन का जो स्टे रहेगा। देन यहाँ लिखा है कि this centre and government will not be responsible, आपकी कोई भी कंपनसेशन इन केस ऑफ कोई भी आपको इंजरी हो जाती है, आपकी डेथ वगैरह हो जाती है कैंडिडेट की ड्यूरिंग टेस्ट के दौरान, तो कोई भी आपको जो ऐसा कंपनसेशन नहीं दिया जाएगा। पोस्ट इज परमानेंट है। देन लिखे कि पोस्ट आपकी जो है परमानेंट है, बट आपका जो स्टार्टिंग में टू इयर्स का रहेगा वो प्रोबेशन पीरियड रहेगा, आपके सक्सेस होने के बाद ही आपको जो वहाँ परमानेंट किया जाएगा। और जो भी आपके date and venue, test and venue जो भी आप करेगा टेस्ट का डेट टाइम एंड वेन्यू जो है, जो भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट होंगे आपको जो है मतलब बता दिया जाएगा। इसके अलावा कैंडिडेट ने जो भी अपने डॉक्यूमेंट सेंड करने हैं उसके साथ साथ आपने एक सेल्फ एड्रेस एनवलप भी करना होगा, जिसमें आपने ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की जो स्टैंप रहती है वो आपको करनी होगी for issuing call letter to shortlisted candidate के लिए। देन यहाँ पे लिखा है कि after the selection of individual he will be serve तो आपका जैसे इन्होंने पहले ही बताया कि जैसे आपकी सिलेक्शन आएगी आपका टू ईयर्स का जो है प्रोबेशन पीरियड होगा। One person can apply for one only one person given at paragraph one and G. इन एक ही जो पर्सन है वो एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है, जो यहाँ पे इन्होंने बता रखी है कि वन से लेके जी तक। देन यहाँ पे नेक्स्ट में लेके लास्ट डेट जो आपकी रहेगी, जब भी इसका एडवर्टीजमेंट में नोटिस आएगा उसके ट्वेंटी वन डेज के अंदर आपने जो है अप्लाई कर देना। जो भी कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड होंगे उन्हें जो है टेस्ट के लिए कॉल लेटर इशू किया जाएगा। देन नीचे आप जाएंगे, यहाँ पे उन्होंने इसका परफॉर्मा दिया हुआ है, आप यहाँ से जाके जो है डाउनलोड कर सकते हैं, या आपने अपने एप्लीकेशन जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरना है यही भेजना है। देन लिखना है यहाँ पे अपनी पासपोर्ट साइज फोटो जो है यहाँ पे ड्यूली अटेस्टेड आपने पेस्ट करनी है। यहाँ पे कैंडिडेट ने अपना नेम भर देना है, जो भी उनका रहेगा वो आपने यहाँ पे कैपिटल लेटर्स में भर देना है। देन यहाँ पे आपका फादर नेम आ जाएगा, जो भी आपका रहेगा वो आपने यहाँ पे भर देना है। यहाँ पे मेल कौन, सेक्स कौन सा है, मेल फीमेल, देन यहाँ पे लिख देना है। एड्रेस लिख देना है, परमानेंट एड्रेस, फ़ोन नंबर अगर है तो यहाँ पे आपने पूरा का पूरा लिख देना है।
देन यहाँ पे आपका कॉरेस्पॉन्डेंस अगर है तो यस लिख देना, जो भी आप करेगा कंप्लीट आपने। डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी क्या है आपकी, देन यहाँ पे लिख देना आपने 20 मार्च। देन यहाँ पे अगर 2015 है तो आपने यहाँ पे 2015 कर देनी है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन लिख देनी है आपकी, जो आपकी रेलिवेंट मतलब पोस्ट में लिए आप करना चाहते हो उसके एक्सपीरियंस लिख देनी। परसेंटेज आपके थे कितने टेंथ में वो लिख देनी है। टाइपिंग स्पीड स्टेनोग्राफर के लिए क्या है आपकी, शॉर्ट हैंड स्पीड क्या है वो लिख देनी है, ये जस्ट स्टेनोग्राफर के लिए है। देन यहाँ पे ट्वेल्थ में आपने कितने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं वो लिख देने हैं। देन अगर आपने आईटीआई में किया तो उसमें कितने मार्क्स सिक्योर किए हैं वो लिख देने हैं। कैटेगरी कौन सी है आपकी, जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस है वो आपने यहाँ पे मेंशन कर देनी है। देन यहाँ पे अनरिजर्व है या रिजर्व है वो आ जाएगा। जैसे यहाँ पे ओबीसी है तो ये रिजर्व है, आपने यहाँ पे लिख देनी है कि रिजर्व है। नेशनैलिटी कौन सी है, यहाँ पे इन्होंने इंडियन मांगी थी तो आपने यहाँ पे लिख देनी है इंडियन है। देन यहाँ पे इन्होंने डिक्लेरेशन दे रखी है कि जो भी मैंने इसमें स्टेटमेंट में डिटेल्स या अपनी एप्लीकेशन ट्रू है, कंप्लीट है, मेरी नॉलेज के अकॉर्डिंग सही है। अगर कहीं पर भी ऐसा लगता है मैंने गलत इन्फॉर्मेशन दी है तो मेरा जो इंटरव्यू वगैरह के दौरान अगर कहीं भी गलत पाया जाता हूँ तो मेरी जो कैंडिडेचर है उसे कैंसिल किया जा सकता है। एंड मैं इंडिया में कहीं भी मतलब अपनी सेवा देने के लिए तैयार हूँ और मैं जो भी अपॉइंट की अथॉरिटी है उन सभी को जो है एक्सेप्ट करता हूँ। तो यहाँ पे आपने जो अपने सिग्नेचर कर देने हैं या कौन सी डेट को आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे हैं वो भर देना है। तो ये आपका पूरा का पूरा रहेगा, आपका ये पूरा परफॉर्मा रहेगा। यहाँ पे आपने इसके साथ साथ जो सेंड करना है आपके रेलिवेंट डॉक्यूमेंट रहेंगे वो आपने सेंड करने हैं। देन यहाँ पे लिखा है कि एक सेल्फ एड्रेस एनवलप भी आपने जिस पे पच्चीस रुपये की स्टैंप है वो भी आपने मतलब उसके साथ सेंड करना है। बाकी जो आपके डॉक्यूमेंट रहेंगे रेलिवेंट वो सारे आपने करने हैं, जैसे कि आपका डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ रहेगा, आपका एज का, अगर आपकी कोई कैटेगरी है वो कैटेगरी सर्टिफिकेट आपने जो अपने एप्लीकेशन फॉर्म के साथ सेंड करना है। तो ये पूरा प्रोसेस रहेगा, आपने यहाँ से देख लेना है कि यहाँ क्या क्या रहेगा।
यदि आपको इससे रिलेटेड और अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।